Hello students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, today in this video I will discuss rule of division with variable and constant value. So students, without wasting time, let's start now. तो आइए दोस्तों हम बात कर लेते हैं Rule of Division यानी कि भाग करने का नियम। वेरिएबल एंड कांस्टेंट वैल्यूज़ का डिवीजन कैसे किया जाएगा इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं, उसके रूल को डिस्कस करने वाले हैं। उसका रूल क्या है, रूल आपको यहाँ पे क्लियर लिखा दिख गया होगा, फिर भी मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। Rule of Division में आपको विशेष करके इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा, टू या मोर देन टू टर्म हमें दिए रहेंगे या टू या मोर देन टू वेरिएबल्स का हमें डिवीजन करना रहेगा, तो हम इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। अगर वेरिएबल सेम होगा तो वेरिएबल सेम होगा तो उनकी पावर को हम क्या कर देंगे, पावर को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यानी कि पावर को हम घटा देंगे। इसके बाद में उनके कोएफिशिएंट का जो होगा कोएफिशिएंट को हम डिवाइड कर देंगे, या तो पहले आप कोएफिशिएंट को डिवाइड कर दीजिएगा, इसके बाद में जो सेम वेरिएबल होगी उसके पावर को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। यहाँ पे टू वेरिएबल्स भी हो सकते हैं और मोर देन टू वेरिएबल्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो Rule of Division क्या है, एक बार मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए सेम वेरिएबल होगा तो पावर को आपको सब्ट्रैक्ट करना है और कोएफिशिएंट को आपको डिवाइड करना है। सिंपल सा रूल है। Rule of Division को आप फार्मूले से भी सोल्व कर सकते हैं। इसका फार्मूला जो है, फार्मूला मैं आपको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर आपको ए की पावर एम दिया हो और साथ में डिवाइड किया गया हो ए की पावर एन से, तो देखो जब बेस सेम होता है यानी कि वेरिएबल सेम होगा तो पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है, यानी कि आप लिख सकते हैं ए की पावर एम माइनस एन, यानी कि फर्स्ट पावर में से आपको सेकंड पावर को माइनस कर देंगे तो आपका ये Rule of Division complete हो जाता है। ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है। ए की power m divided by a की पावर एन अगर होगा तो आप लिखेंगे ए की पावर एम माइनस एन, यानी कि सेम वेरिएबल होने पर पावर को आप सेपरेट कर देंगे, ठीक है। यही रूल है, यहाँ पे लिखा गया है, बट हम इससे याद रखेंगे तो हमको ये ज़्यादा आसानी होगा क्वेश्चन को सोल्व करने में और समझने में, ठीक है। तो या तो आप इस स्टेटमेंट को याद रखिएगा या तो आप इस फार्मूले को याद रखिएगा, तो आपका काम हो जाएगा, आप वेरिएबल का डिवीजन आसानी से करना सीख जाएंगे। तो देखिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, कुछ क्वेश्चन को मैं आपको सोल्व करके बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है फोर एक्स की power nine divided by two x की पावर फोर। यहाँ पे देखेंगे इस क्वेश्चन में हमें इसका कोएफिशिएंट कितना दे गया है, x की पावर नाइन का जो कोएफिशिएंट है वो है फोर और x की पावर फोर का जो कोएफिशिएंट है वो है टू, ठीक है। जब हम देखेंगे वेरिएबल सेम है, यहाँ पे x power nine है और यहाँ पे x power four है, ठीक है। वेरिएबल यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी वेरिएबल x है। जब वेरिएबल सेम होगा तो पावर को हम माइनस कर देंगे और साथ में कोएफिशिएंट को डिवाइड कर देंगे। देखो कोएफिशिएंट का फोर में टू का डिवाइड करेंगे कितना जाएगा, टू आ जाएगा। इसके बाद में हम पावर को माइनस करेंगे, फर्स्ट वेरिएबल सेम है, वेरिएबल सेम है तो वेरिएबल के पावर को माइनस कर देंगे, first power minus second power, यानी कि नाइन माइनस फोर हो जाएगा। तो थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स की पावर फाइव, टू एक्स की पावर फाइव इसका फाइनल आंसर होगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड सेकंड में दिया गया है ट्वेंटी वाई की power ten divided five y की पावर एट। यहाँ पे वेरिएबल सेम है, वेरिएबल सेम होने पर पावर को हम सेपरेट कर देंगे और कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाएगा। देखिए ट्वेंटी में फाइव का आप डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ फोर आ गया। अब साथ में वेरिएबल की पावर को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। टेन है फर्स्ट पावर, टेन है सेकंड पावर कितना है एट है, इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो फोर वाई की पावर कितना हो जाएगा टू। तो इसका फाइनल आंसर हो जाएगा फोर वाई की पावर टू। I hope कि आपको समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिया गया है हंड्रेड जेड की power fifty divided by fifty Z की पावर सिक्सटी। सेम वेरिएबल होने पर पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट को डिवाइड कर दिया जाता है। कोएफिशिएंट को डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड में फिफ्टी का डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा टू आ जाएगा। और साथ में हम जेड की पावर फिफ्टी है और जेड की पावर सिक्सटी है, तो फिफ्टी में से हमको सिक्सटी माइनस करने हैं, first power minus second power होगा, ठीक है। ये फर्स्ट पावर है हमारी और ये सेकेंड पावर है, फर्स्ट माइनस सेकेंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तो जेड की पावर कितना हो जाएगा फिफ्टी माइनस सिक्सटी। तो देखिए यहाँ पे आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा टू जेड की पावर कितना हो जाएगा माइनस टेन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दिया गया है twenty five x power ten divided fifty x power fifty. यहाँ पे सेम वेरिएबल होने पर पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाएगा और कोएफिशिएंट को डिवाइड कर दिया जाएगा। देखिए कोएफिशिएंट का पहले डिवाइड करते हैं, कोएफिशिएंट का डिवाइड करेंगे यानी कि ट्वेंटी फाइव में आपको फिफ्टी का डिवाइड करना है, साथ में वेरिएबल कितना है, वेरिएबल है एक्स, तो एक्स टेन में से आपको माइनस करना है फिफ्टी, यानी कि first power minus second power किया जाएगा। तो ये हो गया। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो आप देखेंगे ट्वेंटी फाइव में आप डिवाइड करेंगे इसका तो हो जाएगा वन बाय टू, कितना आ जाएगा one by two, twenty five one जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाय टू एक्स की पावर कितना हो जाएगा, एक्स पावर देखो फिफ्टी में से आप देखो यहाँ है प्लस, ये हो गया प्लस और ये है माइनस, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, यानी कि सब्ट्रैक्ट किया जाएगा। फिफ्टी में से टेन को माइनस करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी। तो यहाँ पे देखेंगे तो साइन किसका बड़ा है, माइनस का बड़ा है कि प्लस का है, माइनस वाला साइन बड़ा है, इसीलिए यहाँ पे साइन आ जाएगा माइनस। नंबर फोर का जो आंसर होगा वो हो जाएगा one by two x power minus forty. ये क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा। और फाइव को सोल्व करने से पहले क्वेश्चन नंबर हम सिक्स को सोल्व कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया गया है हंड्रेड जेड की power minus thirty divided fifty Z की पावर माइनस फिफ्टी। यहाँ पे सेम वेरिएबल होने पे पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाएगा, इसके बाद में कोएफिशिएंट को डिवाइड कर दिया जाएगा। कोएफिशिएंट पावर को माइनस करना, first power minus second power होता है, हम माइनस करेंगे इसके बाद में वो प्लस हो माइनस हो, ये क्वेश्चन पे डिपेंड होता है। मैं हंड्रेड में आपको फिफ्टी का डिवाइड करना है, वेरिएबल कितना है, वेरिएबल है जेड। अब फर्स्ट पावर माइनस, देखो first power minus second power करना, सेकंड पावर हमको माइनस में दे रखा है तो यहाँ हमको ब्रैकेट लगा के यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए तो अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए आप डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव टू जा, यहाँ पे हो गया टू जेड की पावर माइनस थर्टी, ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, यहाँ पे फिफ्टी हो जाएगा। फिर वापस से थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो टू की पावर कितना हो जाएगा टू जेड की पावर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। देखिए यहाँ पे माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस फिफ्टी में से आपको थर्टी माइनस करना पड़ेगा, प्लस वाली संख्या बड़ी है तो इसलिए यहाँ पे प्लस आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर है टू जेड की पावर ट्वेंटी, इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको दिया गया है ट्वेंटी वाई की power minus thirty divided hundred Y की पावर ट्वेंटी। हमें यह पता है सेम वेरिएबल होने पर पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है और कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाता है। देखिए कोएफिशिएंट यहाँ पे दिया है ट्वेंटी, इसके बाद में यहाँ पे दिया है हंड्रेड और y की power first power minus second power, bracket लगा देते हैं यहाँ प्लस है तो, ठीक है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे। देखिए ये जीरो से जीरो तो ये टू फाइव जे टेन, यानी कि हो जाएगा यहाँ पे वन बाय फाइव, ठीक है। वन बाय फाइव वाई की पावर कितना हो जाएगा, वाई की पावर माइनस थर्टी और माइनस ट्वेंटी। सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे तो वन बाय फाइव वाई की पावर कितना हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, थर्टी में ट्वेंटी को प्लस करेंगे कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टी, इसका फाइनल आंसर हो गया। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर वन बाय फाइव वाई की पावर माइनस फिफ्टी कैसे आया। कुछ क्वेश्चन को और सोल्व करके बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपको थंबनेल में दिखे होंगे। तो देखिए इन क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जाएगा, आपको अब आइडिया लग गया होगा कैसे इन क्वेश्चन को सोल्व करना है। मैं आपको रूल समझा दिया हूँ। रूल क्या था, सेम वेरिएबल होने पर पावर को आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे और कोएफिशिएंट को डिवाइड कर देंगे। ये सिंपल सा रूल है, उसका इंप्लीमेंट आपको यहाँ इस क्वेश्चन में करना है। देखो कैसे किया जाता है, मैं आपको सोल्व करके बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सेम वेरिएबल है, इसकी पावर वन है, इसकी पावर वन है, ठीक है। सेम वेरिएबल में डिवाइड में हमें क्या करना पड़ता है, पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट पावर, ठीक है, कोएफिशिएंट यहाँ पे वन है, यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पे भी कोएफिशिएंट वन है और यहाँ पे भी कोएफिशिएंट वन है। तो जब कोएफिशिएंट में वन वन का डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा, इसीलिए यहाँ पे वन है, ठीक है। अब देखेंगे वन और यहाँ पे one, first power minus second power होता है, यानी कि वन में से आपको वन माइनस कर दिया जाएगा तो हमारे कितना आ जाएगा, एक्स पावर कितना हो जाएगा जीरो, और एक्स पावर जीरो का मतलब होता है वन। आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि जब एक्स पावर जीरो हो, वाई की पावर जीरो हो, या जेड की पावर जीरो हो, या टेन की पावर जीरो हो, या हंड्रेड की पावर जीरो हो, या थाउजेंड की पावर जीरो क्यों ना हो, इसकी सब की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। आपको इस बात को नोट कर लेना है और ध्यान में रखना है। किसी की भी पावर अगर जीरो है, चाहे वो एक्स की पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू वन होगी, चाहे वो वाई की पावर जीरो हो उसकी वैल्यू वन होगी, चाहे वो जेड की पावर जीरो हो उसकी वैल्यू वन होगी, टेन की पावर जीरो हो उसकी वैल्यू भी वन होगी, हंड्रेड की पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू भी वन होगी, और थाउजेंड की पावर जीरो हो उसकी वैल्यू भी वन होगी। इसी कारण यहाँ पे x और x का जब डिवाइड करेंगे सेम वेरिएबल में पावर को माइनस कर दिया जाएगा, तो पावर को यहाँ पे माइनस कर दिया गया है, तो इसका पावर कितना हो गया, x power जीरो, यानी कि x power zero होता है तो उसकी वैल्यू क्या कंसिडर की जाती है, वन, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर वन कैसे आएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड में दिया गया है आपको टेन वाई की पावर टेन डिवाइडेड बाय टू वाई की पावर फाइव। सेम वेरिएबल में पावर को माइनस कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाता है। टेन में टू का डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, टू फाइव जा टेन, ठीक है। और साथ में first power minus second power, यानी कि y की पावर टेन माइनस फाइव, तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा ये फाइव वाई की पावर फाइव। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर फाइव वाई की पावर फाइव क्यों और कैसे आया है। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को, इसको नोट कर लीजिएगा, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं यूज आते रहते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको दिया गया है टेन जेड की पावर फाइव डिवाइडेड फाइव जेड की पावर माइनस फाइव। देखिए सेम वेरिएबल में पावर को माइनस कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाता है। सिंपल सा रूल, हम उसको ध्यान रखना है बस। फाइव में अब टेन में आपको फाइव का डिवाइड करना है तो कितना आ जाएगा टू, फाइव टू जा टेन, और साथ में वेरिएबल सेम होने पर पावर को minus, first power minus second power, second power हमारा वही माइनस में दे रखा है तो हम वहाँ ब्रैकेट लगा के लिखेंगे, थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। टू जेड की पावर कितना हो जाएगा फाइव माइनस माइनस कितना हो जाएगा, यहाँ minus, bracket is the type of multiplication, तो माइनस और माइनस मल्टीप्लाई हो कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस फाइव हो गया, ठीक है। हम यहाँ माइनस कर रहे थे बट ये क्या हो गए पावर प्लस हो गई, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है भाई, क्वेश्चन हमारा रूल पे हम हम रूल के अकॉर्डिंग काम करेंगे, ठीक है। रूल क्या कहता है, वेरिएबल का अगर आप डिवाइड कर रहे हो तो अगर वेरिएबल सेम है तो आपको पावर को सेपरेट करना है और कोएफिशिएंट का डिवाइड करना है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा आपको टू जेड की पावर फाइव प्लस फाइव, इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा टू जेड की पावर टेन, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमने सेम वेरिएबल होने पर पावर को सेपरेट किया, बट यहाँ पे माइनस होने के कारण ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो यहाँ पे फाइव प्लस फाइव हो गया, तो ये एड होकर कितना हो गया टेन, बट हम यहाँ पे माइनस कर रहे थे, यहाँ पे प्लस हो गया। क्वेश्चन की प्रॉब्लम थी, हमने तो अपना काम किया, हमारा काम था सेम वेरिएबल होने पर पावर को सेपरेट करना, हमने पावर को सेपरेट किया, बट यहाँ पे माइनस का होने के कारण, यहाँ पावर माइनस होने के कारण ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हो गया, तो इसकी पावर एड हो गई, ठीक है। ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, बट हम रूल के अकॉर्डिंग काम करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दिया गया है x divided by y divided by z divided by ten. यहाँ पे जब आपको कंटिन्यू डिवाइड में दिया गया होता है तो इस क्वेश्चन को आपको लेफ्ट से राइट की तरफ सोल्व करना होता है। अगर आप राइट से लेफ्ट की तरफ सोल्व करते हैं तो ये क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे सोल्व करके बता रहा हूँ, तो आपको पहला divided x divided by y, यानी कि आपको x में y का डिवाइड करना है, इसके बाद रिमेनिंग पार्ट क्या बच गया है z, इसके बाद नीचे कुछ नहीं है तो मैं यहाँ पे वन लिख सकता हूँ, यहाँ पे डिवाइडेड बाय टेन है, इसके नीचे कुछ नहीं है तो मैं वन लिख सकता हूँ। देखिए जब first fraction divided by second fraction होता है तो हमें पता है फर्स्ट फ्रैक्शन को वैसे वैसे लिखा जाता है, सेकंड वाले फ्रैक्शन को हम रेसिप्रोकल करके लिख देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सिंप्लीफाई और करते हैं, एक्स डिवाइडेड बाय वाई, इसको हम मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे डिवाइड को, तो ये हो जाएगा वन बाय जेड हो जाएगा। इसके बाद में फिर इस वाले डिवाइड को हम मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा वन बाय टेन हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पे फ्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन में हो गए हैं तो इसको हम सिंपल से मल्टीप्लाई कर लेंगे। ऊपर का न्यूमिनेटर का मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर से कर दिया जाएगा और डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर से, यानी कि अंश का मल्टीप्लाई अंश से और हर का मल्टीप्लाई हर से कर दिया जाता है, ठीक है। ये फ्रैक्शन के मल्टीप्लिकेशन में मैंने आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, वहाँ पे उसको देख लीजिए। आप एक्स में दो बार वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स आएगा, ठीक है। ऊपर एक्स आ जाएगा, नीचे आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई जेड टेन, यानी कि आपका यहाँ पे डायरेक्ट हो जाएगा टेन वाई जेड। ये इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा x by ten Y Z, ठीक है। फोर को मैं एक बार शॉर्टकट में सोल्व करके बता रहा हूँ। देखिए इस क्वेश्चन को आप एक प्रकार से और सोल्व कर सकते हैं। जो फर्स्ट वैल्यू होती है उसको आप ऊपर लिख लेते हैं, जो फर्स्ट नंबर होता है, फर्स्ट टर्म होता है उसको आप ऊपर लिख लीजिएगा, और रिमेनिंग अगर आप रिमेनिंग जो पार्ट है उसको सब आप मल्टीप्लाई करके नीचे लिख देंगे, फिर भी आपका आंसर सही होगा। ये शॉर्टकट मेथड होता है, बट अभी आपको शॉर्टकट नहीं सीखना है, ठीक है। पहले आप प्रोसेस से सीखिए, इसके बाद में ये शॉर्टकट ऑटोमेटिक आप कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या करना होता है, अगर आपको कंटिन्यू डिवाइड में कोई वैल्यू दी गई हो तो जो फर्स्ट वैल्यू होती है आप उसको ऊपर लिखना रहता है, और रिमेनिंग जो पार्ट होते हैं डिवाइड वाले उन सबको मल्टीप्लाई करके उसके नीचे लिख लेंगे, उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इसका आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। जैसे इस प्रकार से फर्स्ट वाला टर्म हमारा क्या था, एक्स था, इसको ऊपर लिखा गया, और रिमेनिंग जो पार्ट थे इसको हमने नीचे लिखा, वो भी इसके मल्टीप्लाई करके, तो ये हमारा ये फाइनल आंसर हो गया। आप ये प्रोसेस से करें तब भी यही आंसर आया है, और इस प्रकार से आप करेंगे तब भी इसका आंसर यही आया। तो कुछ क्वेश्चन आपको यहाँ पे समझाए गए हैं Rule of Division के, I hope कि आपको समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं टू पॉलिनोमियल्स का डिवाइड कैसे किया जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।